चनमाश्टमी की कहानी बहुत समय पहले मधुरा में कंस नाम का एक राजा था जो अपने लालच और अन्याय के लिए बदनाम था अपनी बहन देख की की शादी वसुदेश से करने के बाद आस्मान में से एक भविश्यवानी हुए कंस देवकी और वसुदेव का आठवा पुत्र तुम्हारे अत्याचार का अंद करेगा यह सुनकर गुसे में कंस ने नए विवाहिद जोडे को कैद कर लिया एक के बाद एक कंस ने देवकी के साथ बच्चों को मा दिया जब देवकी के आठवे बच्चे का जन्म हुआ तो भविश्यवानी की आवाज फिर से आए उस आवाज ने कहा इस बच्चे को यमुना नदी के पार गोकुल ले जाओ और वहाँ पर अपने मित्रण लंद और यशोदा की जन्मी संतान से बदल दो इसके बाद वसुदेव ने देखा कि उनके हाथों की बेडिया खुल गए उन्होंने जल्दी से अपने बच्चे को उठाया और एक टोक्री में डाल कर चल पड़े कारागर के दलबादे खुद बखुद खुद खुल गए और सारे पहरेदाद यहरी में में थे जब वसुदेव ने सिर पर टोक्री लिए तूफानी नदी को पार किया तो पानी उनके कंधे से उपर नहीं उठा जब उन्हें परिशानी हुई तो एक दस सिर वाले साब ने छतरी बन बच्चे को बारिश से बचाया नन के घर पर अपने बेटे को रख कर वसुदेव यशोदा की बेटी को लेकर कारागर लोट आए जब कंध वहाँ पहुचा और बच्चे को नुकसान पहुचाने की कोशिश की तो बच्चे ने देवी दुर्गा का रूप धारन कर लिया और कहा फीर दुष तो जिसे मारना चाता है वह देवकी का आठवा पुत्र जनम ले चुका है और वह अपनी भविश्वानी पूरी करेगा बालक क्रिश्ण ये शोदा द्वारा प्यार से पाले गए और आगे चलकर उन्होंने कंस को मारा और बुराई पर अच्चाय की जीत का प्रतीक बनाया और इसलिए हर साल हम भारत भर में क्रिश्ण का जन्म यानि की जन्माष्टमी मनाते है